जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों Reno 8 Pro device recently launch हो चुकी है एंड यहाँ पे दोनों ही वेरिएंट ब्लैक एंड ग्रीन हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ पे कलर ओएस 12.1 मिलता है, इसके एक्सक्लूसिव फीचर भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देन यहाँ पे इस मोबाइल के बारे में सारी कुछ जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। दोस्तों चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों डिज़ाइन के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे बैक साइड में अगर आप देखोगे तो स्ट्रीमलाइन यूनिबॉडी डिज़ाइन प्रोवाइड किया गया है। कैमरा सेंसर की तरफ से अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो है डिज़ाइन दिखता है। ये रेनो सीरीज़ के फ़ोन है तो यहाँ पे कैमरा जो है काफ़ी डिसेंट रहता है। इसमें आपको 50 प्लस एट प्लस टू मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। 50 मेगापिक्सल का जो प्राइमरी सेंसर है वो Sony I M X seven double six है एंड 8 मेगापिक्सल का आपको वाइड एंगल 2 मेगापिक्सल का माइक्रो मिल जाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, कैमरे में अच्छी फ़ोटो प्रोसेस के लिए इसमें मारी सिलिकॉन एक्स सिक्स एन एम एक प्रोसेसर यूज़ किया गया है जो कि इमेज प्रोसेसिंग काफ़ी अच्छी कर देता है। देन यहाँ पे आप फोर के वीडियो नाइट में भी रिकॉर्ड कर सकते हो एंड नाइट फोटोग्राफी भी काफ़ी डिसेंट हो जाती है। वैसे सेल्फी के लिए इसमें 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है जो कि Sony I M X seven zero nine है। तो rear camera and front camera दोनों में ही आपको फ्लैगशिप लेवल के सोनी के कैमरे मिल जाते हैं। इस मोबाइल के जो कॉर्नर्स है वो फ्लैट हैं एंड जो इसकी थिकनेस है ओनली 7.3 एम एम है, जो वेट है 183 ग्राम का है। इस मोबाइल में आप दो नैनो सिम यूज़ कर सकते हो, फाइव जी सिम, एंड यहाँ पे ये हाइब्रिड स्लॉट के साथ आता है, यानी ओनली दो सिम यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है जिसमें 80 वॉट का यहाँ पे सुपर फास्ट चार्जिंग मिलती है। एंड बात करें बैटरी की तो इसमें 4500 एम एच की बैटरी प्रोवाइड की गई है। तो भाई 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ 15 मिनट में मोबाइल 50% तक चार्ज हो जाता है। वैसे दोस्तों इस डिवाइस में आपको एन एफ सी का सपोर्ट भी मिल जाता है। एंड डिस्प्ले के बारे में बात करें तो आप डिस्प्ले यहाँ पे देख सकते हो 6.7 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। साइमेट्रिक एज के साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे की तरफ भी जो बेजल्स है बहुत ही ज़्यादा कम है, यानी आपको जो मोबाइल है चारों तरफ से सेम बेजल्स में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे लुक काफ़ी प्रीमियम हो जाता है। फ्रंट में आपको सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है जिसमें Sony I M X seven zero nine sensor use किया गया है।
ये डिस्प्ले 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है, साथ ही में इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। बात करें ओएस की तो इसमें out of the box ColorOS 12.1 मिलता है जो कि एंड्रॉइड 12 पे बेस्ड है एंड बहुत सारे फीचर्स ColorOS 13 के इसी 12.1 में आपको मिलने वाले हैं, तो इस फीचर भी डिस्कस करेंगे। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसमें Dimensity 8100 मैक्स प्रोसेसर मिलता है जो कि एक 5 एन एम प्रोसेसर है एंड रैम एक्सपेंशन जैसे फीचर इसमें मिल जाते हैं। अप टू सेवन जी बी तक रैम जो है यहाँ पे वर्चुअल रैम का सपोर्ट आप ले सकते हो। क्योंकि दोस्तों ये एक लेटेस्ट मोबाइल है इसलिए कुछ सिस्टम ऐप के वर्जन में आपको दिखा देता हूँ। गेम स्पेस का वर्जन आप देख सकते हो 4.70 यहाँ पे वर्जन दिया हुआ है। इसी के साथ जो थीम स्टोर है 8.6 वर्जन पे अवेलेबल है। देन अगर यहाँ पे हम फ़ोन मैनेजर ऐप को सर्च करके देख लेते हैं, फ़ोन मैनेजर ऐप का वर्जन यहाँ पे आप देख सकते हो 12.9 है जो कि लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे अवेलेबल है। कैमरा सेंट्रिक मोबाइल है, फटाफट से कैमरा यूजर इंटरफेस आपको दिखा दूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। नाइट का ऑप्शन अवेलेबल है इसमें। यहाँ पे अगर आप देखो तो मैक्स टू मैक्स आपको टेन एक्स जूम तक का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे एक चिप यूज़ किया गया मैंने आपको बताया था, जिससे कि आप फोर के वीडियो और नाइट में काफ़ी अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हो। फटाफट से वीडियो फंक्शन चेक करते हैं। यहाँ पे आपको अल्ट्रा स्टडी मोड मिल जाता है एंड यहाँ पे एआई हाईलाइट वाला जो फीचर है वो भी अवेलेबल है। देन यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे मैक्स टू मैक्स हमें क्या मिलता है। सेवन ट्वेंटी पी पे यहाँ पे आप thirty and sixty F P S पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। टेन एटी पी पे भी थर्टी सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन अवेलेबल है। फोर के वीडियो आप यहाँ पे थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर सकते हो। फोर के वीडियो में अभी सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। देन यहाँ पे वीडियो के लिए फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही यहाँ पे फिल्टर्स अवेलेबल है, जो कि premium mobile Realme and Oppo के प्रीमियम मोबाइल में आपको फिल्टर्स के ऑप्शन मिलते हैं, यहाँ पे अवेलेबल है। एंड फ्रंट में अगर आप वीडियो या फोटोग्राफी करते हो तो यहाँ पे भी आपको जूम का ऑप्शन मिल जाता है। बात करें फ़ोटो की, फोटोग्राफी यहाँ पे आप देख सकते हो रेयर कैमरे में 50 मेगापिक्सल का कैमरा है सोनी का। यहाँ पे 20x तक डिजिटल जूम का ऑप्शन अवेलेबल है। काफ़ी क्लियरिटी के साथ यहाँ पे 20x तक आप जो है फोटोग्राफी कर सकते हो। फ्रंट एंड रेयर पोर्ट्रेट में दोनों ही तरफ यहाँ पे जो है जो प्रीमियम मोबाइल में आपको फ़िल्टर्स के ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि Realme 8 Pro में आपने देखा होगा सारे फ़िल्टर्स के ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। देन दोस्तों यहाँ पे जो मोर का ऑप्शन है, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। देन यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है। मोस्टली यहाँ पे सारे प्रीमियम फीचर्स जो है अवेलेबल है। डुअल वीडियो, माइक्रो फोटोग्राफी अगर आप करना चाहो कर सकते हो, स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड ओप्पो ने रियलमी से जो स्टिकर का ऑप्शन हटाया था, स्टिकर के ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है।
इस मोबाइल का जो फ्रंट कैमरा है काफ़ी डिटेल के साथ फ़ोटो ले लेता है। 32 मेगापिक्सल का यहाँ पे Sony I M X seven zero nine sensor दिया गया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिटेलिंग के साथ आप फोटोग्राफी कर सकते हो। फ्लैगशिप लेवल का मोबाइल है। यहाँ पे पर्सनलाइजेशन सेक्शन हम देखते हैं तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपको सारे फीचर्स मिलते हैं। एओडी कस्टमाइजेशन वगैरह के जो ऑप्शन हैं यहाँ पे अवेलेबल है। ओमोजी भी यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। पोर्ट्रेट सिलोड वाला ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो और इस तरह के ओमोजी खुद के यहाँ पे क्रिएट करके डिस्प्ले में सामने लगा सकते हो। फिंगरप्रिंट एनिमेशन आपको ओल्ड वाले ही मिलते हैं। अगर आपको न्यू वाले चाहिए तो इसके रिगार्डिंग वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, कलर ओएस 13 के फिंगरप्रिंट एनिमेशन। वैसे यहाँ पे एज लाइटिंग इफेक्ट वाला जो फीचर है वो भी अवेलेबल है। तो बहुत सारे जो फीचर एओडी कस्टमाइजेशन वाले जो फीचर हैं वो इस मोबाइल में आपको डेफिनेटली मिल जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों एक यूनिक फीचर की जो कि इस मोबाइल में आपको मिल जाता है। सेटिंग सेक्शन में स्पेशल फीचर के अंदर एयर जेस्चर का ऑप्शन आपको मिलता है। तो भाई इस फीचर का यूज़ करके, वैसे इसके रिगार्डिंग बहुत सारे मैं वीडियो बना चुका हूँ, एपीके भी अवेलेबल करा चुका हूँ। अगर आपके डिवाइस में सपोर्ट करता है चेक करिएगा, चैनल पे अवेलेबल है। इस फीचर के जरिए दोस्तों आप बिना मोबाइल को टच किए एयर जेस्चर के थ्रू आप स्क्रॉलिंग कर सकते हो, यूट्यूब वीडियो को पॉज प्ले कर सकते हो, कॉल भी उठा सकते हो एंड उसे डिस्कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। तो इस तरह से दोस्तों आप एयर जेस्चर यूज़ कर सकते हो। सिंपल मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। सेटिंग से एयर जेस्चर को ऑन करने के बाद अगर आप यूट्यूब में जाओगे और कैमरे के सामने इस तरह से हैंड क्रैश करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे हैंड दिख रहा है। एंड जैसे ही आप ऊपर हैंड करोगे तो यहाँ पे एयर जेस्चर के थ्रू जो है स्क्रॉलिंग होने लगेगी ऊपर की तरफ। एंड then अगर आप नीचे करोगे तो नीचे। एंड यहाँ पे अगर आप पॉज करना चाहते हो तो हैंड को स्टैंड यहाँ पे रखना पड़ेगा, जिसके थ्रू यहाँ पे एयर जेस्चर के थ्रू स्क्रॉलिंग हो जाएगी। बिना मोबाइल को टच किए आप दूर से ही जो है मोबाइल को ऑपरेट कर सकते हो। तो ये काफ़ी यूनिक फीचर है जो कि Realme के मोबाइल में अभी तक नहीं मिला है, ओप्पो के प्रीमियम मोबाइल में ये मिल चुका है। मोस्टली इसकी जो APK है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आपके मोबाइल में ये सपोर्ट करता है तो ट्राई आप कर सकते हो। तो दोस्तों जो मल्टी स्क्रीन वाला ऑप्शन है, मीन्स पीसी कनेक्ट वाला, जिससे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ये भी अवेलेबल है। ये एक अच्छा सा फीचर है जो कि कलर 12 में इंट्रोड्यूस कराया गया था एंड एनएफसी वगैरह के ऑप्शन भी इस मोबाइल में अवेलेबल है। मैं आपको ये पहले भी बता चुका हूँ। इस मोबाइल में Dimensity eight one double zero max processor provide किया गया है, जिसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हो 6,62,000 के आसपास है। काफ़ी अच्छा स्कोर ये गेन करता है। मल्टीटास्किंग गेमिंग के लिए काफ़ी बेस्ट मोबाइल है। अदर फीचर में दोस्तों ये जो मोबाइल है ब्लूटूथ 5.3 सपोर्ट के साथ में आता है। इसमें एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी अवेलेबल है एंड यू एफ एस 3.1 का सपोर्ट अवेलेबल है। इस मोबाइल में एक्स एक्सिस लीनियर मोटर का सपोर्ट मिल जाता है, जिससे गेमिंग वगैरह काफ़ी अच्छी होगी, वाइब्रेशन काफ़ी इसमें अच्छे आते हैं।
इसके साथ ही दोस्तों ये जो मोबाइल है I P fifty four rating के साथ में आता है, एक वाटर प्रोटेक्शन के साथ में स्प्लैश प्रूफ का यहाँ पे सपोर्ट भी मिल जाता है। इस मोबाइल का जो twelve G B two fifty six G B variant है वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास आता है। ऑनलाइन भी आप इसे यहाँ पे चेक कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आप बुरहानपुर के आसपास रहते हैं तो प्रणव एंटरप्राइजेस रूपाली कम्युनिकेशन में ये जो मोबाइल है आपको ऑनलाइन से कम दाम में मिल जाएगा। एक बार विजिट करके यहाँ पे चेकआउट जरूर से करिएगा। एंड इस मोबाइल के रिगार्डिंग और भी कोई डाउट क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, बोलते रहिए, वंदे मातरम।